Firebolt के एक नहीं smart watch Amazon के support page पर लिस्ट हो चुकिए इसमें लगबग सबको 2-inch की बड़े size की display देखने को मिल जाएगी जिसका नाम है Firebolt Terno अब यह जो watch है under 2000 pricing के अंदर में आ रही है Bluetooth calling और necessary type के सारे features offer कर रही है तो इस video में मैं Firebolt Terno smart watch के सारे specification के बारे में बताने वाला हूँ कब launch होगी, क्या इसकी price होने वाली, सारी detail आपको इसी video के एंट तक मिल जाएगी पहले बात करते हैं अब इसके design and build से तो Firebolt Terno smart watch का जो basically frame है यह square देखने को मिल जाएगा, polycarbonate built होने वाला है और right hand side में crown type का physical की मिलेगा basically इसको press करके आप mini अगर access कर सकते हो इसमें 22 mm size का silicone का step यूज किया गया है आप इसके step को change करके third party step भी यूज कर सकते हो और smart watch 3 to 4 different colors के अंदर में देखने को मिल सकती है तो यहाँपर design होगर आपको एकतम basic सा मिल है और 500 nits की brightness होने वाली है तो outdoor होगरा ज्यादा visibility का issue face करने को नहीं मिलेगा 100 plus watch faces cloud based मिल जाती custom watch face भी use कर सकते हो तो यहाँपर जो colors होगरा है average देखने को मिल जाएंगे लेकिन अगर आप कोई custom watch face देखने को मिल जाएंगे आज की time पर जो सबसे necessary feature है Bluetooth calling तो वो भी आपको इस वाली watch के अंदर में मिल जागा तो built-in microphone और speaker है जिसके वारा से आप Bluetooth calls कर सकते हो calling experience काफी सही देखने को मिल जाएगा और इसमें 120 plus workouts mode भी देखने को मिलेंगे तो 120 से भी जादा different type के workouts mode दिये गए हैं अब यहाँ पर जो accuracy है बहुत अच्छी तो नहीं मिलेगी average type के accuracy आपको इस वाली watch के अंदर में देखने को मिलेगी इसके लाब हो fitness के सारे features दिये गए हैं जैसे heart rate, spo2, sleep tracking, breathe training, water drink reminder, sedentary reminder इस type के multiple वाली fitness features मिल जाएगे तो इसे battery backup भी आपको इस वाले watch के अंदर में अच्छा ही देखने को मिलेगा इस वाले watch में IP68 की rating है, मतलब आप इसको तेर्ड मेटर पानी के अंदर लेके जा सकते हो accidentally पानी कभी watch पर गिर जाता, उस case में यह खराब नहीं होगी इसके अलावा AI wise assistant भी होने वाला है, तो आपके phone के wise assistant को smart watch टिगर कर देगी और इसमें built-in कुछ games भी दिएगा है, तो बड़े size की display तो जिनको game खेलना पसंद दे smart watch के लिए उनकी लिए थोड़ा सा useful इसका बड़े जाने वाली है, उसकी जो pricing है वो 2000 रुपेज होने वाले, तो pricing के साबसे अगर आप देखते हो तो बड़े size की display, built-in game, workouts बहुत सारे और बैटलाई भी अच्छा है इसमें देखने को मिल जाता, pricing के साबसे मेरे को watch काफी सही लेगी है, अगर बस इसका जो frame है वो अगर metallic होता, तो और ज़्यादा ये watch premium लग सकते थी, पाके आप लोग comment करके बता सकते हो कि ये वाली watch आपको कैसे लगी, मिलता हूँ मैं आप से अगले वीडियो होगे